सो, मेरे भाई लोग आ गया है फेस्टिवल सीजन वाले सेल के एक से एक ऑफर और यहाँ पर जो है मैं और मेरी पूरी टीम जो है लगातार आपके साथ बने रहेंगे बताएंगे आपको कि इस सेल में सबसे ज्यादा फायदेमंद वाले सौदा कौन सा होने वाला है। और इसी सिलसिले में आज हमारे पास क्या आ गया है, एलीटेक्स पीसी का बड़ा भाई आ गया है भाई साहब। यहाँ पर ईवोफॉक्स ने एक बढ़िया सा कंट्रोलर लॉन्च कर दिया है, वन नाम से है। और ये जो कंट्रोलर है भाई साहब यूनिवर्सल कंट्रोलर है। लेकिन दोस्तों इससे पहले कि हम आगे बढ़े मैं थोड़ा सा टाइम लूंगा, हमेशा की तरह थोड़ा सा डिस्टर्ब करूंगा। नीचे जो सब्सक्राइब वाला बटन है, भरोसे वाला बटन है, उसे दबाओ, नोटिफिकेशन को ऑल पे करो, क्योंकि यही वो चीज है जो हमें ऑनेस्ट, अनबायस्ड और न्यूट्रल रिव्यू आप तक पहुंचाने में मदद करती है और कंपनी के ईमेल में आने वाले बड़े बड़े ऑफर्स को एक तरफा रिजेक्ट करने का साहस भी देती है। That's being said, चलिए शुरू करते हैं ईवोफॉक्स के वन यूनिवर्सल gaming controller की बात tech box hindi के साथ। सो भाई लोग सबसे पहले शुरू करते हैं ओवरऑल पैकेजिंग से। बहुत जरूरी है दोस्तों, आपका हार्ड अर्न मनी लगने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आपके पास जब ये बॉक्स आएगा तो आपका फर्स्ट अनबॉक्सिंग कैसा रहने वाला है। यहाँ पर EvoFox One का बॉक्स जो है बहुत ही गेमिंग सेंट्रिक बनाया गया है। ओवरऑल Amazon से आने के बाद यहाँ पर कोई भी डैमेज हमें देखने को नहीं मिला है। यहाँ पर आपको लोगो देखने को मिलेगा कंपनी का, यहाँ पर ग्राफिकल डिपिक्शन और यहाँ पर वन। अगर साइड में देखें तो यहाँ पर वही बात कही गई है, be the one to control all, यानी कि वन जो है इसी का प्रमोशन हो रहा है। यहाँ पर निंजा थीम में आपको देखने को मिलेगा। बॉक्स की पैकेजिंग काफी अट्रैक्टिव है। चलिए बॉक्स को खोलते हैं। वैसे यहाँ पर ये जो कंट्रोलर है बड़ा ही खास है, क्योंकि ये जो कंट्रोलर है मल्टीपल डिवाइस को सपोर्ट करता है और ऐसा कुछ पहली इंस्टेंस में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं कुछ बढ़िया वाले स्टिकर्स फर्दर ब्रांड प्रमोशन के लिए। यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है QR code for iOS users and Android users. इसको स्कैन करेंगे तो आपको डोजो ऐप जो है वो इंस्टॉल हो जाएगा। अगला बुकलेट मिल रहा है, यहाँ पर अलग अलग गेम्स जो भी सपोर्ट करते हैं उनके बारे में आपको थोड़ा सा ब्रीफली बताया गया है। ऐसा सा कुछ आपको देखने को मिलेगा। और साथ ही यहाँ पर देखने को मिल रहा है एक यूनिवर्सल गाइड। यहाँ पर जो है आपका पूरा पिक्टोरियल डिपिक्शन के साथ आपको सारी चीजें यहाँ पे बताई गई है कि किस तरीके से क्या कैसे काम करता है। तो इसको भी रखते हैं साइड में। और यहाँ पर ये आ गया हमारा कंट्रोलर। वैसे यहाँ पर जितने मैंने मैनुअल बताए हैं ज्यादातर जो है बहुत जरूरी है आपको साथ में रखना चाहिए, क्योंकि ये जो है बहुत ही मल्टीपर्पज डिवाइस है, ये अलग अलग डिवाइस के साथ कनेक्ट हो जाता है। तो ऐसा सा कुछ आपको कंट्रोलर देखने वाला। लुक एट दिस, पूरा स्मोक्ड ग्लास वाला फिनिश है, हाथ में रॉक सॉलिड लग रहा है। ट्रिगर देखो आप, लेवल ही अलग है भाई साहब, यहाँ पे लेवल ही अलग है। शोल्डर बटन्स देखिए, बहुत बढ़िया कंस्ट्रक्शन है। इस पर थोड़े बाद में हम आते हैं, पहले देख लेते हैं अंदर और क्या चीजें मिलती हैं। यहाँ पर हमें देखने को मिलता है क्लैंप। ये क्लैंप जो है आपको फोन अटैच करने के काम आ जाएगा, इस तरीके से ये काम करता है। इसको भी रखते हैं साइड में। और क्या है बॉक्स में, केबल कैसे छूट सकता है, ये केबल भी है। केबल कैसा मिल जाता है आपको, आपको मिल जाता है type A to type C वाला यहाँ पे केबल देखने को मिल रहा है। डिसेंट लेंथ है, ये आपके काम आएगा जब आप P S four, P S three के साथ कनेक्ट करोगे तो ये काम आ जाएगा। रखते हैं इन सब चीजों को साइड में, आते हैं मुद्दे पर। भाई साहब क्या लुक आ रहा है देखो एक बार। और मुझे एलीटेक्स पीसी की याद आ रही है, वो ट्रांसलूसेंट था, ये तो पूरा ट्रांसपेरेंट है। सबसे पहले फटाफट इसे ऑन कर लेते हैं। वाह, क्या हैप्टिक फीडबैक है। और यहाँ पर देख रहे हो आप, ये हर एक चीज आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो भी काम कर रहा है। जैसे यहाँ दोनों साइड में मोटर है, राइट लेफ्ट का, ये सारे काम करते हुए आपको दिखेंगे और बड़ा ही खूबसूरत है। अगर बटन की बात कर ले, ये सारे एक्शन बटन, ये सारे जो है आपको डी पैड देखने को मिल जाएगा। जॉयस्टिक बहुत ही बढ़िया है, सॉलिड आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। होम बटन है, यहाँ पे सिलेक्ट, स्टार्ट, टर्बो एंड आपको सिलेक्ट बटन देखने को मिल रहा है। और ये जो है आपका मेनू बटन देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अगर बात करें, ये ट्रिगर्स हो गए, शोल्डर वाला बटन हो गए, यहाँ पे राइट एंड लेफ्ट क्लिक का। पीछे बात करें तो ये जो छोटे छोटे कान जैसे दिख रहे हैं, ये कुछ नहीं है, ये एलिटेक्स पीसी जैसे ही यहाँ पर जो है मैक्रो बटन का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है डेडिकेटेड। जो चीज मुझे सबसे अच्छी लगी हाथ में लेने के बाद ये कंट्रोलर, वो है इसका फील। अब अगर इसके क्लैंप की बात कर लें तो ये भी बहुत ही आसानी से यहाँ अटैच हो जाता है, इस तरीके से ये अटैच हो जाता है और यहाँ पर आप जो है फोन वगैरह लगा सकते हो। और अगर बात करें इसके इनडेप्थ रिव्यू का, तो इतने अच्छे जो कंट्रोलर है उसका इस तरीके से रिव्यू करते हैं ना मुझे मजा आएगा ना आपको देखते मजा आएगा। चलिए करते हैं इसके बहुत बढ़िया बढ़िया उम्दा बीरोल शॉट्स के साथ इसका एक इनडेप्थ रिव्यू। सो भाई लोग, कंट्रोलर में जो है आपको डेडिकेटेड मैक्रो बटन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर दो आपको छोटे छोटे खान जैसे देखने को मिल रहा है, यही जो है मैक्रो बटन है। और आपको यहाँ पर जो है सारे के सारे बटन सिर्फ इन दो जॉयस्टिक को छोड़कर सारे जो है आप मैक्रो सेट कर सकते हो। कितने कर सकते हो? चौदह कॉम्बिनेशन तक आप यहाँ पर मैक्रो सेट कर सकते हो। और अगर बात करें मैक्रो सेट करने का प्रोसीजर क्या है भैया, तो प्रोसीजर ऐसा है कि आपको जो है इजी बटन दबाना है, ये जो इजी बटन है बीच में इसको दबाना है, फिर जो भी बटन में आपका राइट हो लेफ्ट हो, जो भी जिस पे भी आपको मैक्रो सेट करना है उसको दबा देना है। पहले इजी बटन को दबाना है, देन मैक्रो बटन दबाना है, एंड देन वो कॉम्बिनेशन फॉर एन एग्जांपल मेरे को बी एंड वाई एक साथ दबाना है, देन आपको अगेन जो मैक्रो बटन है उसको क्लिक कर देना है, देन आपका जो मैक्रो है वो सेट हो चुका है। अब ये जो सेट मैक्रो है इसको अगर आपको डिलीट करना है किसी कारण से तो वो भी बड़ा ईजी है, आपको इजी बटन को अगेन दबाना है और होल्ड करना है और आपका मैक्रो बटन जो सेट हुआ था वो इरेज हो जाएगा। दोस्तों पैकेजिंग देख लिया, उसका कंटेंट देख लिया, अब किसकी बारी है? अब बारी है कि क्या जान है इस कंट्रोलर में, क्या बिल्ड क्वालिटी मिल रहा है, क्या अभी इसी वक्त अगर आपके हाथ में मैं ये कंट्रोलर थमा देता हूं तो कितने साल तक ये जो कंट्रोलर है चलने वाला है। उसी की बात सबसे पहले कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं ओवरऑल वेट की। 230 ग्राम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। पूरा जो ओवरऑल बिल्ड है, सॉलिड बिल्ड है। आपको देखने में लग रहा होगा कि ये ग्लास का है, लेकिन ये पॉलीकार्बोनेट का है, स्मूथ ग्लास के ऊपर आता है उसी फिनिशिंग के साथ। और यहाँ पर हर एक जो अंदर के कंपोनेंट है वो फंक्शनलिंग हमें दिखता है, और इसीलिए ये जो कंट्रोलर है ना हाथ में इतना प्रीमियम लगता है। और ये जो डिजाइन एलिमेंट में जब कंपनी अच्छे से काम करती है तो ये चीज कैसे पता चलती है? पता चलती है उनके ब्रांडिंग से। देखो यहाँ पर कंट्रोलर में जो अंडर बेली ब्रांडिंग भी देखने को मिलती है वो भी काफी एस्थेटिकली सूदिंग लगता है देखने में। और सिर्फ अभी तो डिजाइन की बात कर रहा हूं, आगे चल के मैं जैसे जैसे टेस्ट की बात करूंगा आप समझना कि यहाँ पर ये जो कंट्रोलर है इसके ब्लूप्रिंट में, इसके डिजाइन में कंपनी ने कितना ज्यादा ध्यान दिया है और कितना बढ़िया एक प्रोडक्ट निकाला है। इसके ट्रिगर से लेके इसके बटन तक काफी लंबा चलने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत ही रॉक सॉलिड फील मिलने वाला है। ट्रिगर की बात चलिए तो बता देता हूँ, यहाँ पर ट्रिगर जो है आपको मैकेनिकल वाले देखने को मिलता है। प्रिसीजन वगैरह की बात आगे चल के करेंगे, लेकिन ओवरऑल यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी में मेरे हिसाब से 10 आउट ऑफ़ 10 इस EvoFox one universal control को मिलना ही मिलना चाहिए। अब बात करेंगे किसकी? अब बात करेंगे इस कंट्रोलर के फीचर्स की दोस्तों। अब सबसे पहले फीचर्स की बात करेंगे तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके कनेक्टिविटी की, क्योंकि इसका नाम है वन यूनिवर्सल कंट्रोलर है। एक खरीदोगे हर एक डिवाइस के साथ कंपेटेबिलिटी आपको मिलने वाली है। तो कैसे कैसे मिलेगी देख लेते हैं। सबसे पहले होम प्लस बी दबाओगे तो आप जो है एंड्रॉइड और आईओएस के बीच में स्विच कर लोगे। मतलब क्या बनता है कि ये जो कंट्रोलर है आपके एंड्रॉइड और आईओएस दोनों को सपोर्ट करता है। साथ ही अगर होम प्लस एक्स दबाते हो तो आपका एंड्रॉइड एचआईडी मोड यानी कि ह्यूमन इंटरफेस डिवाइस वाला मोड जो है एनेबल हो जाएगा। आप इस कंट्रोलर को अपने Android/TV के साथ कनेक्शन ले पाओगे। साथ ही क्या होम प्लस आर बटन को दबाओगे तो ये जो कंट्रोलर है आपके पीसी हो, लैपटॉप हो, किसी भी तरह का सिस्टम हो, उसके साथ यहाँ पर कनेक्शन बना देगा। और दोस्तों यही नहीं, इनफैक्ट ये जो कंट्रोलर है आपके PS4 का जो ट्रैक पैड है उसको भी यहाँ पे एनेबल कर सकते हो। कुछ नहीं करना है दोस्तों, इजी प्लस जो आपका राइट वाला जॉयस्टिक है दोनों को एक साथ दबा देना है, क्लिक कर देना है एंड here you go. इसी के साथ ये जो कंट्रोलर है पूरे के पूरे जितने भी आपको डिवाइस मिल रहा है, चाहे वो निंटेंडो हो, चाहे वो स्टीम डेक हो, चाहे वो पीसी हो, चाहे वो एंड्रॉइड हो, चाहे वो आईओएस हो, हर एक के साथ यहाँ पे कंपैटिबिलिटी बिठा देता है। That's why this controller is known as one. So दोस्तों आपको यहाँ पर पता चल गया कि ये जो कंट्रोलर है यूनिवर्सली कनेक्ट होता है, लेकिन कनेक्ट किस टेक्नोलॉजी पे होता है दोस्तों? यहाँ पर आपको जो है ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी 5.1 देखने को मिलेगा और इसी से ये जो कंट्रोलर है हर एक डिवाइस के साथ कंट्रोल सेटअप करने वाला है। और अगर बात कर ले यहाँ पर क्या डिस्टेंस पे क्या मिल रहा है आपको रेंज, तो 10 फीट का डिस्टेंस कवरेज मिल रहा है। इंडोर का गेम खिड़की के बाहर से आप चाहो तो खेल सकते हो। इनफैक्ट यहाँ पे जो बैटरी आपको देखने को मिल रहा है उसको आपको ढाई से तीन घंटे जो है चार्ज करना पड़ेगा। फुल पोटेंशियल पे अगर आप हैप्टिक्स रखते हो तो ये जो कंट्रोलर है आपके छह से सात घंटे चलने वाले हैं। अगर आप हैप्टिक्स को हाफ वे डाउन कर दोगे तो ये इवन मोर मतलब आठ से दस घंटे तक जो है ये कंट्रोलर डायरेक्टली चलने वाला है। ये मेरे स्टूडियो में मैंने खुद टेस्ट किया है and that's a huge huge thing. अच्छा, ये जो कंट्रोलर है बढ़िया आपको जो है कनेक्शन तो प्रोवाइड कर रहा है, बढ़िया रेंज भी प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन जैसे कि मैं पहले बता रहा था व्हाट अबाउट इट्स हैप्टिक्स. देखो यहाँ पर जो आपको हैप्टिक फीडबैक मिल रहा है, जैसे कि मैंने एलीट एक्सपीसी में बोला था, मेरे कई सारे भाई लोग मेरी बात मानकर उसको परचेज भी किए हैं। वो लोग मैं कहूंगा कि नीचे कमेंट डाउन करो ताकि हमारे जितने भाई लोग सेल में इस चीज को उठाना चाह रहे हैं उन्हें भी फायदा हो जाए। बहुत ही तगड़ा हैप्टिक आपको देखने को मिलता है। तगड़ा इन द सेंस बहुत ज्यादा नहीं मिलेगा, मतलब वो चीप जो क्वालिटी होती है जिसमें खर्र सा आवाज आता है वैसा नहीं होगा। यहाँ पे आपको बड़ा ही सूदिंग, जैसे आईओएस प्लेटफॉर्म में अगर हो आईफोन वगैरह यूज करो उसके जो हैप्टिक होते हैं उस तरह का आपको यहाँ पे हैप्टिक देखने को मिलेगा। और इवन ये जो कंट्रोलर है आपका पूरा ट्रांसपेरेंट है तो आपको वर्किंग भी दिखेगा कि किस तरीके से हैप्टिक यहाँ पे काम कर रहा है। और जो अंदर हार्डवेयर भी लगे हैं वो कितने प्रीमियम लगे हुए हैं। अगर गाड़ी जो है आपका रफ टेरियन में चल रहा है तो आपको अलग हैप्टिक मिलेगा, अगर आप घूसा खाते हो या घूसा देते हो तो उस केस में भी हैप्टिक अलग मिलेगा। तो अलग अलग सिनेरियो के हिसाब से आपको अलग अलग यहाँ पे हैप्टिक्स देखने को मिलेगा और इवन इसके हैप्टिक्स के लेवल को भी जो है आप कंट्रोल कर सकते हो। पीछे दो छोटे छोटे बटन आपको देखने को मिल जाएगा, उसके थ्रू जो है आप इसके फ्रीक्वेंसी को बढ़ा सकते हो या कम भी कर सकते हो। बात करें दोस्तों इस कंट्रोलर के लेटेंसी की, तो दोस्तों मैं यहाँ पे कुछ बोलूँगा नहीं, एक छोटा सा टेस्ट आप खुद देख लो। अब ये जो लो लेटेंसी है ये इसीलिए पॉसिबल हो रहा है क्योंकि यहाँ पर जो आपको कंट्रोलर है वो 5.1 का कनेक्शन ले रहे हैं और बहुत बढ़िया इसमें ट्रांसपोंडर लगे हुए हैं। और साथ ही अगर बात करें इसके जॉयस्टिक जो कि रबराइज्ड आ रहे हैं उसके प्रिसीजन का, तो यहाँ पर बहुत तगड़ा प्रिसीजन आप ले सकते हो। अगर आपको लगता है कि आपके हिसाब से कस्टमाइज नहीं है किसी कारण से, तो यहाँ पर आपके जॉयस्टिक की प्रिसीजन को बढ़ाने के लिए भी यहाँ पे आपको मोड मिल जाता है। आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, यहाँ पर लेफ्ट जॉयस्टिक को आपके इजी बटन के साथ एक साथ प्रेस कर देना है and now you have much more precise control over joystick. ये तो हो गए दोस्तों इस कंट्रोलर के ओवरऑल ऐसे फीचर जो इसको नायाब बनाते हैं, लेकिन इसके अलावा भी कुछ फीचर्स हैं जो इस कंट्रोलर को और भी ज्यादा एक स्टेप ऊपर ले जाते हैं, एक लेवल ऊपर ले जाते हैं। वो क्या है, यहाँ पर आपको देखने को मिलता है टर्बो बटन, डेडिकेटेड बटन देखने को मिलता है। क्या क्या आप टर्बो कनेक्ट कर सकते हो इसके थ्रू। इस टर्बो बटन के साथ आप जो है एक्शन बटन के चारों बटन को जो है कॉन्फ़िगर कर सकते हो। साथ ही पीछे जो ट्रिगर बटन है और शोल्डर के राइट और लेफ्ट बटन को जो है यहाँ पर आप टर्बो में कनेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पर ये जो टर्बो बटन है बहुत ही लैग फ्री काम करता है, जो कि अगेन इस कंट्रोलर को definitely one of the leading controller in the market इस सेल में डेफिनेटली बनाने वाला है। अच्छा, इतनी सारी बातें हो गई इस कंट्रोलर की, लेकिन आप सब मुझे पता है कि इसके रंगीनियों को देख के रुके हुए हो कि कहाँ कब बताएंगे भैया कि इसकी रंगीनियां क्या क्या है। भाई साहब बहुत सही दिखता है, इसका जो एज लाइटिंग है बहुत खूबसूरत लगता है। और यहाँ पर जो ये लाइटिंग मोड आपको देखने को मिलेगा, इसमें जो रंगीनियां देखने को मिलेगा बहुत सूदिंग, बहुत वाइब्रेंट और बहुत ब्राइट तो है ही। साथ ही यहाँ पे आपको दो ऑप्शन भी मिल रहा है, एक स्टैटिक मिलेगा, एक आपका नियॉन चेंज होगा, इंटरचेंज होता रहेगा। और साथ ही मेरे जिन भाई लोगों को बड़े ही नाइव है एक्चुअली, जिनको पसंद नहीं है ये लाइटिंग, गेमिंग सेटअप रखना है लेकिन लाइटिंग पसंद नहीं है, डार्क हॉर्स है, उनके लिए यहाँ पर बता दूं ये जो लाइट है आप बंद भी कर सकते हो और टोटल स्मोक्ड ग्लास का जो फीचर है, जो उसका लुक है, उसको एंजॉय कर पाओगे। सो दोस्तों अब किसकी बारी है? अब बारी है दोस्तों फैक्ट्स एंड फिगर्स वाले मेरे डायरी को दूर रख के आपसे सीधे मुखातिब होने की, दिल से दिल जोड़ने की और कर्ज उतारने की, जो आपने सब्सक्राइब करके हमारे ऊपर किया है। हमें जो है ऑनेस्ट रहना है आपके साथ, बेबाक रहना है। तो मेरा क्या एक्सपीरियंस है gaming experience? First of all यहाँ पर ये जो कंट्रोलर है डेफिनेटली एलिटेक्स पीसी जैसा ही आपको जो है फील देगा। ओवरऑल बॉडी स्ट्रक्चर से लेके बिल्ड क्वालिटी तक हर चीज बहुत ही चीख चीख के प्रीमियम बताएगा। इसके ट्रिगर्स क्या ही खूबसूरत है, जिस गेम के साथ ये कंपेटेबल है ट्रिगर उसके साथ लाजवाब पेयरिंग लेता है और उसके साथ बहुत अच्छा काम करता है। और साथ ही क्या इसके जो फीचर्स है वो एक भी जगह पे, एक सिंगल डॉट पॉइंट पे भी जो है मिसबिहेव नहीं करता है या मेल फ़ंक्शन नहीं करता है। ये इसका सबसे बढ़िया पॉइंट है, सबसे अच्छा प्लस पॉइंट है। लेकिन इसके माइनस पॉइंट भी है। माइनस क्या पॉइंट है? इसका एक एप्लीकेशन डेवलप हो रहा है, एंड्रॉइड के लिए हो चुका है, आईओएस के लिए हो रहा है, डोजो नाम से है एप्लीकेशन। अब वो जो एप्लीकेशन है वो इतना अच्छा अभी पॉलिश नहीं है, क्योंकि वहाँ पे जो गेम्स है कुछ काम करते हैं कुछ नहीं करते हैं। जैसे बहुत सारी गेम्स है जैसे माइनक्राफ्ट वगैरह है, ये सब वहाँ पे नहीं दिया गया है, लेकिन बहुत अच्छा काम करता है। और माइनक्राफ्ट खेल के यहाँ पे तो आपको मजा ही आ जाने वाला है। लेकिन इसी तरीके के कुछ और भी गेम्स है जो काम नहीं करते, लेकिन उस एप्लीकेशन में दिखाया हुआ है। एप्लीकेशन कई बार मैंने देखा है क्रैश भी होता है। ये अगर छोटा सा प्रॉब्लम कंपनी एड्रेस कर लेती है तो डेफिनेटली ये जो कंट्रोलर है वन इतना खूबसूरत दिखता है, ये डेफिनेटली अपने फीचर के बल पे, अपने एप्लीकेशन के बल पे, अपने बिल्ड क्वालिटी के बल पे इस सेल में डेफिनेटली मेरे हिसाब से नंबर वन कंट्रोलर बन सकता है। वैसे अभी इसका प्राइस जो है वो आपको 2659 देखने को मिल रहा है। सेल में डेफिनेटली कम होगा। ये जितने भी सेल वगैरह आएँगे सबसे ज्यादा आपको फायदा Amazon में देखने को मिलेगा। कार्ड वगैरह सब सेट करके रख लो, नाम एड्रेस वगैरह फिल करके रख लो, क्योंकि ये आते साथ खत्म होने वाला है, ये मेरी गारंटी है। और इसके साथ मैं आशा करता हूं कि इस सेल में आपको अब डिसीजन लेने में आसानी होगी कि आपके लिए कौन सा कंट्रोलर होगा। वैसे अगर अभी भी आसानी नहीं है तो कल हमारा एक वीडियो आ रहा है जिसमें हम सारे के सारे कंट्रोलर लेके बैठेंगे और वहां पे मैं बताऊंगा कि बेस्ट ऑफ द बेस्ट कौन सा कंट्रोलर निकल के आ रहा है। और एक बार वो आपने डिसीजन बना लिया तो करना क्या है भाई साहब, खरीदना है। और खरीदोगे कहां से? हर तरह का लिंक, चाहे वो फ्लिपकार्ट हो, चाहे वो Amazon हो, चाहे वो Official Website हो, हर एक जो बाइंग लिंक है आपको वीडियो के नीचे देखने को मिल जाएगा। वीडियो को लाइक करके रख लो क्योंकि सेल के समय आपको वरना ढूँढने में मुश्किल हो सकती है। और एक बार आपने ये प्रोडक्ट खरीद लिया तो क्या करना है, मुझे मेरे Instagram handle at the rate tech box India official पर जरूर टैग करके अपना फोटो ये प्रोडक्ट का भेजना है, ताकि मैं, मेरी टीम और हमारी वो ग्रोइंग ऑनेस्ट कम्युनिटी जो हमने बहुत मेहनत से बना रहे हैं वो देख सके कि आपका इस सेल में कंट्रोलर को लेकर फाइनल डिसीजन क्या रहा।